नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे kamala harris की। अमेरिका की डेमोक्रेटिक की नई प्रेसिडेंशियल उम्मीदवार हैं और किस तरह उन्होंने जो बाइडेन की नीतियों को आगे बढ़ाने का वादा किया है। बाइडेन के बाद क्या लेकर आई हैं और क्या ये बदलाव अमेरिका की दुनिया पर, अमेरिका और दुनिया पर असर डालेंगे, आइए जानते हैं। harris ने जो बाइडेन को रिप्लेस किया, बुड्ढा चुनाव लड़ रहा था, बाद में kamala harris ने डिसाइड किया कि चुनाव लड़ेंगी और ये मूव शायद सही है क्योंकि बाइडेन बहुत ज्यादा पॉपुलर प्रेसिडेंट नहीं बन पाए और उनका हारना तय है। kamala harris ने जो बाइडेन को रिप्लेस किया तो लोग उनके पॉजिटिव वाइब्स की बात करने लगे। kamala harris से पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, लेकिन ट्रंप सपोर्टर्स का कहना था कि harris सिर्फ वाइब्स हैं, यानी harris को सिर्फ पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, असली पॉलिसीज नहीं है harris, असली पॉलिसीज कोई और है। पूरी तरह से सही नहीं है क्योंकि harris वाइस प्रेसिडेंट रहते हुए बाइडेन की नीतियों को ही आगे बढ़ाने की बात करती रही हैं। जो बाइडेन ने कई ठोस पॉलिसीज लागू की हैं अमेरिका में, जिसमें आर्थिक सुधार, ऊर्जा, स्वास्थ्य सेवाओं की बात आती है। harris ने भी अपनी पॉलिसीज में इन पर जोर दिया है। harris की हाउसिंग पॉलिसी काफी मजबूत है। वो ज्यादा घर बनाने और नए घर खरीदने वालों की आ, मदद की बात करती है, जो लोग नया खरीदना चाहते हैं, ताकि मिडिल क्लास को फायदा हो। वहीं मैन्युफैक्चरिंग में भी उन्होंने चाइना से कंपटीशन पर जोर दिया है, जो अमेरिका की व्यवस्था को मजबूत कर सकता है। अब बात करें harris के ग्रोसरी कॉस्ट्स को कम करने की, क्योंकि अमेरिका में आपने सुना होगा अमेरिका बहुत रईस है, बट अमेरिका में करोड़ों लोग बेचारे भिखारी टाइप के हैं, खाने पीने की भी दिक्कत है, तो वहां ग्रोसरी कॉस्ट को कम करने की पॉलिसीज की, तो उन्होंने कंपटीशन बढ़ाने की बात की, मैन्युफैक्चरिंग ज्यादा होना चाहिए अमेरिका में। हालांकि इसका असर तुरंत नहीं दिखेगा, लेकिन लंबी अवधि में फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में बदलाव आ सकते हैं अमेरिका के अंदर। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि harris की पॉलिसीज को लोग और एक्सपर्ट्स दोनों ही मिला जुला रिस्पॉन्स दे रहे हैं, मतलब मान रहे हैं, कुछ नहीं मान रहे हैं। सर्वे बताते हैं कि harris ने इन्फ्लेशन और लिविंग कॉस्ट जैसे मुद्दों पर ट्रंप से बढ़त बनाई है। ये एक पॉजिटिव फैक्टर है kamala harris के लिए। हालांकि ट्रंप का डिपोर्टेशन और टैरिफ जैसी पॉलिसीज पर अभी भी कुछ लोगों का भरोसा है। कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिन पर ज्यादा भरोसा कर रही है अमेरिका की जनता, कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिन पर kamala harris पर भरोसा कर रही है। लेकिन harris की पॉलिसीज को इन्फ्लेशन कंट्रोल करने और अर्थव्यवस्था को स्टेडी रखने के मामले में एक्सपर्ट्स ने बेहतर बताया है। ज्यादातर लोग चाहते हैं कि अमेरिका तरक्की करे, आर्थिक स्थिति में मजबूती आए, तो फिर लोग harris को ज्यादा पसंद करेंगे।
harris ने एक 82 पेज का इकोनॉमिक प्लेटफॉर्म पेश किया है जिसमें कई मुद्दे कवर किए गए हैं, हाउसिंग से लेकर हेल्थ केयर और एनर्जी कॉस्ट्स तक। और दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने डीरेगुलेशन और प्रो बिजनेस पॉलिसीज पर भी जोर दिया है। बिजनेस को ज्यादा बढ़ावा मिलना चाहिए, जो डेमोक्रेटिक पार्टी में कम देखने को मिलता है, बट harris ने चेंज किया है। चाइल्ड टैक्स क्रेडिट और अर्न्ड इनकम टैक्स क्रेडिट जैसी वेलफेयर प्रोग्राम्स को harris एक्सपेंड करना चाहती हैं, जो गरीब परिवारों को सीधा पैसा देते हैं। भारत में भी ऐसा हुआ है मोदी के आने के बाद कि डायरेक्ट पैसा अकाउंट में ट्रांसफर हुआ है, पहले तो दलाल खा जाते थे, राइट। लेकिन यहाँ एक चिंता है अमेरिका का बढ़ता हुआ डिफिसिट। अगर harris का वेलफेयर स्टेट बढ़ता है तो इसे कैसे बैलेंस किया जाएगा? जैसे हमारे यहाँ Kejriwal साहब भी कहते रहते हैं सब फ्री, सब फ्री, सब फ्री, तो अगर सब फ्री दे दिया जाएगा तो भारत की अर्थव्यवस्था भी तो चरमरा जाएगी। किसानों को चाहे हेल्प देने की बात हो, कम से कम जो कीमत तय होती है कीमत वो देने की बात हो, तो बहुत सी चीजें नजर में रखनी होती हैं सरकार को। देश चलता है, ऐसा नहीं है कि सब फ्री दे दो, तो पैसा भी तो चाहिए भाई, सिस्टम भी तो चलाना है। वहां पर भी चिंता का विषय है कि अमेरिका में किस तरीके से इसको बैलेंस किया जाएगा। एनर्जी पॉलिसीज भी खास हैं, वो फॉसिल फ्यूल्स और ग्रीन एनर्जी दोनों को सपोर्ट कर रही है। नेशनल सिक्योरिटी के लिए बैटरी प्रोडक्शन को अमेरिका में लाने पर भी उनका फोकस है। इसका मतलब अमेरिका में अभी तक बैटरी प्रोडक्शन नहीं होता है, इंडिया में होता है, और टाटा इस मामले में बहुत आगे है। टाटा के पास कुछ ऐसी चीजें हैं जो टाटा सस्ते में बैटरी बना पाता है और टाटा अपनी कारों को भी सस्ती रख पाता है। ऐसे ही मैंने आपकी नॉलेज के लिए बता दिया। तो दोस्तों, kamala harris की पॉलिसीज एक तरफ से Biden की लेगेसी को आगे बढ़ाती दिखती हैं, लेकिन साथ ही कुछ बोल्ड और नए कदम भी उठाती है kamala harris. अब देखना यह है कि क्या ये पॉलिसीज अमेरिका और दुनिया को नई दिशा में लेकर जाएंगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको हर दिन ऐसे ही मजेदार और जानकारी भरे वीडियो मिलते रहें। जय हिंद, जय भारत।